दोस्तों वेलकम टो मैं चैनल आज मैं आप लोगों को बहुत सुन्दर और बहुत इसी एक नक्ट डिसेंड लेके आया हुआ है आप लोग वीडियो पूरा देख लीजिए यह देखे सबसे पहले मैं इसके लिए कैन्वास फोल्ड करके लिए हुआ है इसमें नक्क चोडाई मैं रक रहा हूं साढ़े तीनिच उसके बाद में इसका डप्त रखता हूं साडे सातिंज इसी तरह क्रोस रखें साडे साइज मार्क कर लेने का ठीकर इसके बाद में हम इसको एक बॉक्स श्यप बना के इसको श्यफ दे देता है एक नॉर्मल यू श्यप बना देने का आप लोग को यह वाला टूल्ड्स अगर कहीं नहीं मिलता है आप लोग इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो देता है इसमें आप चेक कर लीजी आपको इसका लिंक मिलेगा आपको ओनलेन पर्चिस कर सकते हैं यह देकि इसी तरह इसको शेप देता है अभी हमारा शेप एकदम तयार हो गया अभी हम इस सबसे इसको काट के निकाल देता है ठीक है कभी भी इसी तरह आप पिन मारके काट के निकाल देने का तभी आपका नक एकदम परफेक्ट बैट जाएगा अभी देखिए इसका दूसरा पीस काटने के लिए किस तरह लगता है लेकिए एक लंबा पीस काट के निकालना पड़ेगा आपको इसका चवडाई देखिए यह जो नक है इसका आदा चवडाई रखा हुआ है इसको इसी तरह रखके हमें करना है इसका में बात यह है इसक ग्लू वाला साइड उपर की तरफ रखके हम यह मार्किंग करना पड़ेगा नॉर्मली हम ग्लू वाला साइड में मार्किंग नहीं करता है लेकिन इसमें हम ग्लू वाला साइड में मार्किंग करता है ठीक है यह उपर वाल उपर का जो साइड है यह ग्लू वाला है उदर इस इसको मार्क करने के बाद में देखिए इसका लंबाई में ले रहा हूं इधर साड़े आट इंच ठीक है साड़े आट इंच का लंबाई मार्किंग करके उधर तक हमें शैप बनाना है जो शैप हम बनाता है देखिए यह दोनों नक का जो दोनों साइड है ओपर का साइड और नीचे का साड उसका जो फ्लो के इसाब से हम हातों से शेप बना देता है फ्री हैंड इसी तरह आप भी शेप बना देने का ते कि ओपर से जो आता है उसको भी उसी हिसाब से हम इसको शेप देता है ओपर से बड़ा होके नीचे आते आते वो नेरो हो जाता है ठीके इसी तरह हम इसको शेप दे दिया ये शेप की सबसे हम इसको काट के निकल देते हैं कैंसरी हमग के αιंसरा ट्राखल के दिया के पिर आदा दो K कैंसरी हम इसको काट समय इसको कान देते ह czasu अब यह दें कि हमारे नेक और यह वालु पीस दोनों तैयार हो गया हूए अब यह कि हमें इसको इसी तरह रखे उसे सिलाई कर देता यह देखे यह Ceil75 अधा है हमारे सिलाई की बाद में अभी हम क्या करते हैं इसको दोनों को कपडे में आयंड करके चिपका देता आ कि यह दे कि हम इसको कपड़े में आयन करके चिपकाया हुआ है और इसका एड़ भी आयन किया हुआ है उसके बाद में इसका किनारा देखिए इसी तरह हम सिलाई कर लेते एक बार कि अः़ यह देखिए में आयन कर दो ठीक है अभी हमारा जो मेंन नक है उसका भी साइड इसी तरह फोल्ड करके सिलाई कर देने का हमारा दोनों पीस तयार हो गया हुआ है लेकिन अभी दे कि मैं किस तरह इसको अटाच करते हैं सबसे पहले इसी नक को इसी तरह रख देने पड़ेगा रखने के बाद में हमें सबसे पहले इस पीस को अटाच करके निकलना है इसलिए इसको इसी तरह रखके बराबर श्रैप में रखके इसको पिन कर देने का नई तो आपका श्रैप बिगड़ जाएगा इसी तरह रखके इसको अच्छी तरह पिन मार के हम से लाई कर देता है ठीक है इधर दो पिन मार देने का इसके बाद में हमें वो बड़ा नेक हम में नेक इसके बाद में यह अटच करता है सबसे पहले यह अटच कर लेता है इसके लिए देखिए ओपर की तरफ में सीम अलवन्स चोड़ा हुआ है उसी तरह ही आप लोग भी ध्यान से कर लेने का अब यह देखिए यह हमारा नेक इधर अटच हो गया अभी हम इसका जो में नेक है उसको अटच कर लेता है तीके इसको देखिए इसी तरह हम रखके पिन मारना पड़ेगा जैसे हमने पहले रखका था है उसी तरह इसको रखके हम पिन मार देता है अभी सिर्फ सेंडर देखने का है सेंडर देखके आप अटच करेगा तो जो नीचे वाला पीस हमने अटच किया हुआ है उसका सिलाई के साथ यह अटच हो जाता है अब देखे इसका एकदम यह जो कैनवास का एड़्ज है वो एड़्ज से सिलाई शूर्यों करके फिनिश कर देने का अभी नक्का सिलाई हो गया अभी हम इसको कौट रिंज का सीमलाउंस रखके हम इसको काट के निकाल देते अभी इसका जो एड़्ज है इसको इसी तरह काट के देना पड़ेगा तो यह अच्छी तरह फिच्चे के तरफ मोड़ेगा ठीके अभी कटिंग हो गया अभी इसको फोल्ड करके एकदम पीचे के दरफ मोड़ेगा आयन करके निकाल देने का यह देगी हमारा नेक एकदम से रडी हो गया अभी हमें इसके उपर से एक पाइपिंग लगाना है वो पाइपिंग किस तरह लगाते करके मैं आपको दिखाता हूं जो विटाउट त्रेडवाला पाइपिंग लगाते हम इसमें अभी आच्छी तरह इसको आयन करके निकाल देते एक बर अभी देखिए मैंने यह उरे पटी लिया हुआ है उरे पटी निकालके इसी तरह इसको एड़्ज फोल्ड करके सिलाई कर देने का एक एड़्ज अच्छी तरह जो इसमें जो जो आच्छी तरह इसको एड़्ज एकदम तय्यार हो गया हम इसको इसहीतर है रखके आटाच करता है यह इसका जो दूसरा एट जो आई नहीं किया उसको इसहीतरह रखके हम जो प्रसर फूट है उसका एक पायर की चेवडाई में हम सिलाई कर देते हैं पूरा राउंड एक पायर की चेवडाई में सिलाई करना पड़ेगा तो यह आपको अच्छा फिनिशिंग में पाइपिंग की तरह दिखाए देगाई है भी घर राउंड हैTo की तरह ओवड़ेगेस सो hörtी निशिंगó लो पिरlı फाउंड टूरा बिलूब आपको जचेवड़ाई की तरह देते हैं कैञे में सिलें की उन्सका पाउनर का फिर्थ कुर देदा है हैं आपने में आपनें आपने का ज़िए कर दोंगा। कर दो देखिए इसका एक सेट का तो सिल्ला ही हो गया अभी हमें क्या करने पड़ेगा इसको अच्छी तरह मोड़ के एक बार आयन करने के करने के आप इसको फीचे के तरफ मोड़ के अच्छी तरह टाइट पकड़ के सिल्लाई करना पड़ेगा तो यह आपको यह बड़िया फिनिशिंग देदेगा ठीक है इसी तरह हम फोल्ड करके एक बार आयन कर देने का तभी यह अच्छा फिनिशिंग आपको आ जाता है अच्छी तरह टाइट पकड़ना पड़ेगा भी टाइट पकड़ के सिल्लाई कर देने का मुआए टू मुआटा देने के सिल्लाई करें द clerk पके सिल्लाई करेंगा डि Kommunen कर दोल् carnावा पक्ड़क़्रं आपकी करा अबस्या नपके सिल्लाई अबस्या हुनariamente सिल्लाई यह आपने अभी पाइपिंग लगाना सीख लिया होगा देखिए बहुत ही आसान काम है यह वाला काम आप लोग इसी तरह नेक्ट डिसेंट बनाते रहने का यह देखिए हमारा नेक्ट कितना बड़िया नेक्ट तयार हो गया अभी अभी इसमें और एक काम यह बाकी रह गया यह दिखाता हूँ मैं आपको इसका यह जो हम नीचे के तरफ जो लंबा डिसेंट रखा हुआ है उसके उपर इसी तरह बटन लगातेने का और कोई काम करने का जरूरत ने यह इतना सुन्दर डिसेंट देके बन गया हुआ हमारा आप लोग जरूर यह वाला डिसेंट बना करता हुआ है